नमस्कार आज 12 दिसंबर है 12 दिसंबर यानि के सदी के सुपरेश्टार रणिकांट का जन्विन रणिकांट नाम इतना बरा कि अगर उनके नाम से या उनकी कोई फिर्म अगर साउथ इंडिया में आती है तो पूरे साउथ इंडिया में नेशनल छुट्टी घोसित कर दी जा से रातो रात सुपरेश्टार बने इस वीडियो में हम जानेंगे इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे अगर चैनल पर पहली वार आया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर अनकुल जिएगा क्योंकि हम आपके लिए इस तरह के वीडियो लाते र खुरू में उनका मून नाम जो था वो सिवाजी राव गायवार्टकर था बचुपन से ही सिवाजी राव गायव कर यानि कि रधनी कांत फिल्म में आना चाहते थे शुरुवाती दोर पे रदनी कांत ने बस कंडेक्टर के रूप में काम किया इसके दोरान रदनी कांत ने रंगमज के कुछ नाट्टियों में भी अपना जलवा दिखाया इसी दोरान तमील फिल्मों के मस्वूर निरदेसक बालचंदर एक नाटग में रदनी कांत के अभिनेक्स से काफी प्रबाबित हुए बर्स 1975 में बालचंदर के निरदेसित बनी तमील फिल्म अपुर्बा रंगागल में रधनी कांथ ने अपनी सिनेमा कैरियर की शुर्यात की, इस फिल्म में कमल हासन मुख भूमिका में थे वर्स 1978 में परदर्सी तमिल फिल्म भैरवी में रदनी कांथ बतोर मुख अभी नेता के रूप में पहली वार काम करने का मौका मिला यहीं कि आप यह कह सकते हैं कि भैरवी जो थी रदनी कांथ की फर्स्ट फिल्म थी जिसमें की वो एक्टर के रूप में थे या फिल्म टिकट खिर्की पे सुपर हिट साबित हुई और रदनी कांथ रात और रात सुपर एश्टार बन गए बर्स 1980 में रदनी कांथ की एक और सुपर हिट फिल्म बिल्ला परदर्सित हुई बिल्ला अमिताब की सुपर हिट फिल्म डॉन की रिमेक थी अब बात करते हैं बर्स 1983 में परदर्सित फिल्म अंदा कानून की अंदा कानून के जरिये ही रदनी कान्थ बॉली बूर्ड में अपना कदम रख दिये और इस फिल्म में रदनी कान्थ की भूंका ग्रे सेडर के लिए हुई थी दर्स煮 का真 अंदा कानून का अंदा कानून टिकर्की पे इतनी जादा बन पर भीर हुई जिससे दर्सукो के दिल में रदनी कान्थ पूरे भारत में बस गया आपको बता दे कि 90 के दर्सक में रदनी कान्थ में दच्छिन भारते फिल्मों के महानायक बन गए थे इस दोरान रजनी कांट में जितनी भी फिल्मों में काम किया सभी फिल्म जो है टिकट काउंटर पे दर्सकों की काफी अच्छी ताद में भीर लाई अगर अब बर्स 2005 की बात करें तो उनकी परदस्टी फिल्म चंदर मुखी जो था एक बार वापसी उनके अभीने का लोहा मनबाया इसके बात बर्स 2007 में रदनी कांट के फिल्म सिवाजी दो बाउस पर दर्सित हुई इस फिल्म ने टिकट खिरकी पर सफलता के नए किरतिमाना स्थापित किये सिवाजी दो बाउस भारते सिनेमा के इतियास में पहली फिल्म बनी जिसमें हॉलिवुड के रेजुलेशन तकनीकी का इस्तमाल हुआ बस 2010 में रदनी कांट के फिल्म रोवर्ट पर दर्सित हुई जो की दर्सोगों के दिलों दिमाग पे असर कर गई और रदनी कांट का जो सदियों सदियों तक चलने वाला जो एक्टिंग का जलबा था वो पूरी दुनिया ने माना रोवर्ट की कमाई 225 करोड से भी अधिक चली गई थी रोवर्ट रदनी कांट की तमिल फिल्म इथीरन का हिंदी बर्जन था बस 2014 में रदनी कांट के दो फिल्में कोदाईचिया और लिंगा पर दर्सित हुई हाला के दोनों फिल्में टिकट खिरकी पे कुछ ज़्यादा कमाल नहीं कर पाई बस 2018 में रदनी कांट की सूपरीट फिल्म रोबर टू पर दर्सित हुई और जो की काफी ज़्यादा अच्छा पर दर्सित हुई तो हम उम्मीद करते हैं कि रदनी कांट इसी तरह से हमारे लिए अच्छे अच्छे फिल्में लाते रहे तो भीहार डेल अच्छे में तबता के लिबाए